राथे राथे दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप अपनी नौरिज को बढ़ाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरू दबाएं दोस्तों आज की इस पीडियो में हम आपको बताएंगे एक सरल और प्रभावकारी उपाई के बारे में जो एकादशी पर कहने से आपके भागे के द्वार खुल जाएंगे बसों के नेधनता दूर हो जाएगी भगवान पिश्टू और महालक्ष्मी आपके उपर असीन दोस्तों तुलसी तो सब लगाते हैं लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं तो यह आपके परिवार के लिए बहुत ही लाफकारी है तुलसी के पौधे में देवी लक्ष्मी का नेवास माना जाता है और निया मितरूप से तुलसी मा का पूजन करने से मा लक्ष्मी की आशरवाद सदय बना रहता है लेकिन इसे के साथ क्या आप जानते हैं कि तुलसी के नीचे यह चीज बानने से मा तुलसी का आशरवाद मिलता है आपको वह सारी खुश्या मिल जाती हैं जिसके आप लेकिन तुलसी के नीचे यह चीज बानना है जरूरी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करती है वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूसफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दमा मा का आश्रवात सदेब आप पर और आपके परिवार पर बना रहे तुस्तों तुलसी पवित्र और पूचनिया है अनेक औशदिये गुणों से भरपूय तुलसी का धार्मिक बहत्व भी है अनेक धार्मिक अनुष्ठानों और तांदेक प्रयोगों में भी इनका उप्यो कहा जाता है जहां तुलसी का पौधा लगा होता है बहां भगवान विश्चु मा लख्च्वी के साथ समस्थ तीतFrom का भी बास माना जाता है तुलसी की पूजा कहने से सभी पापनश्ड हो जाते हैं शास्तों के अनुसात जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा देता है उस घर में शुक्षान्ति और सम्रत्थी हमीशा बनी रहती है भागवान विश्णों की पूजा और प्रशाद में तुलसी का पत्ता होना सबसे जरूरी है क्योंकि इसक तुलसी मा को चुंड़ी अवश्य उड़ाएं अक्सर लोग जाने अंजाने में यह गलती करते हैं और तुलसी मा का पूजन तो करते हैं लेकिन चुंड़ी नहीं उड़ाते ऐसा करने से फलों की प्राप्ति नहीं होती मा तुलसी भी नारास हो जाती है शास्तों के अनुस शुब रंग की चुन्ड़ी जैसे की लाल, पीली, गुलावी या हरी रंग की चुन्ड़ी उड़ानी चाहिए तुलसी मा का विभार भगवान शालिक राम से हुआ है और यह रंग सौभाकी के प्रतीक माने जाते हैं इन रंग की चुन्ड़ी मा तुलसी को उड़ाने से आराज कती हैं माम कि शुब रंग की चुनृतिह उड़ाने की सौभाकी िप्रति hatıriger thats की तथ होता और घर में सुखसम्रधि रहती और यदि रहती है के थोश्था पूरानी और जाए परण बड़ने के लिए किसी शुब लिए की चुनुरि गंधी हो जाए तो उसे धोकर बापस उड़ा दें फट जाए तो उसे तुरंद बदल देना चाहें परना मा तुलसी नाराज हो जाती है और शुफलों की प्राप्ति नहीं होती तुलसी जी में कई दिबिशक्तियां बराजमान हैं जो लोग तुलसी विभा करते हैं उन्हें कभी पास यह चीज कभी मत रखना तुलसी मा क्रोधित हो जाती है दोस्तों जहां पर तुलसी का पौधा हो वहां अपने मुक्सिक कभी भी कड़वे वचन ना बोलें तुलसी के पौधे के आसपास छूड़ते चपल जाड़ू पहुचा आधी ना रखें इसे पाप माना जाता है दुलसी के आसपास थूकना भी घौर पाप माना जाता है दुलसी के पास जल से भरा हुआ पातर भी नहीं रखना चाहिए दुलसी के नीची आप दीपक जनाए तो जब दीपक पोड हो जाए दीपक पुझ जाए तो उसे हटा देना चाहिए, बुजा हुआ दीपक तुलसी के पास रखना अशुब माना जाता है, तुलसी के पौधे के पास शिवलिंग और गनेश जी की प्रत्मा रखना भी अशुब माना जाता है, तुलसी के गमले में कोई अन्य पौधा नहीं लगाना चाहिए, जहां तुलसी का पौधा को वहां साफ सफाई रखनी चाहें, तुलसी के पौधे के पास कपड़े भी नहीं सुखाने चाहें, तुलसी का पत्ता रविवार को नहीं तोड़ना चाहें, और रविवार के दिन तुलसी का पूजन भी नहीं करना चाहें, नहीं इस परश करना चाहें, बागी हर दिन तुलसी का पोजन अवश्य करना चाहिए सुभे जल चड़ाना चाहिए और शाम के समय तीपक जलाना चाहिए अक्सर महलाएं इस्तान के बाद खुले बाल में ही तुलसी को जल दीती है तुलसी को भगवान से सदा सुभाकन दहने का बरदान मिला है ऐसी में सौभागी में प्रत्थी के लिए बालों को बांध कर मांग में सिंदू लगा कर ही तुलसी को जल अरपित करना चाहिए दोस्तों चाहिं मर जाना लेकिन भूल कर भी ऐसी तुलसी घर में कभी मत लगाना, आपकी घर में हमेशा परिशानी बनी रहेगी। दोस्तों कभी भी गंदी मिट्टी में गंदी जगे या फिर टॉयलेट या कच्र रखने के इस्थान के पास तुलसी का पोधा नहीं लगाना चाहें इससे नकाराद पक उजा का साया प्रवेश कर जाता है और माता तुलसी नारास हो जाती है घर में कभी सूखी तुलसी भी नहीं रखनी चाहिए इससे अकाल मेत्यों का खत्रा बना रहता है और सुक सम्रती खत्म हो जाती है मां लक्षमी का भी घर में पास नहीं होता तुलसी के सूख जानी के बाद उसे गमले से निकाल कर तुरंत पानी में बहा देना चाहिए शांस्तों के अनुसार घर में सूखी तुलसी लगाना मा लक्षमी का अपमान माना गया है कभी घर की छतपल तुलसी का पौधा नहीं लगाना चाहिए दश्यन या पश्यन दिशा में भी तुलसी का पौधा ना लगाए तुलसी का पौधा लगानी के लिए पूर और उत्तर पूर्वी दिशा या उत्तर दिश चब्पल पहन कर तुल्सी के पौथे में जल नहीं चणाना चाहिए जल चणाते समय जन्हापके पीरों में भी नहीं गेना जाये इसने धनकी हाने का खत्रवन दहता है और व्यक्ति को पाप भी लगता है तुलसी का पौधा घर के आंगर में या बालकनी में ऐसी जगे लगाना चाहिएं जहां से हवा तुलसी से इसपर्ष करती हुई घर में आए इसने घर में सकारात्म उचा का संचार होता है और सुकसम्रथी में व्रध्धी होती है नियम में तुलसी के दर्शन करने से व्यक्ति को स्वर्ग की प्राप्ति होती है तुलसी का पौधा घर के आंगर में लगाना मंगलकारी माना जाता है ध्यान रखें तुलसी की पौधी को कभी भी बुरे भाब से घर में नहीं लगाना चाहिए अर्थात लालच में आकर तुलसी का पौधा घर में नहीं लगाना चाहें इसे माता लक्ष्मी नाराज हो जाती है दोस्तों अगर घर में एक से जादा तुलसी की पौधे निकल आएं तो इसे अपने किसी पड़ोसी को आप दे सकते हैं शास्तों में कहा जाता है एक से जादा तुलसी जब निकल आए तो इसे बहुत शुब माना गया है यह साक्षात मा लक्ष्मी की आने का संकेत माना जाता है देवी लक्ष्मी आप से बहुत खुश है तुलसी के पौधे को विश्म संख्या में डखना चाहिए जैसे की एक, तीन, पाँच, साथ आदी तुलसी के पौधे में रोज सुभे जल चढ़ाना चाहिए और संध्याकाल के समय दीपक जलाना चाहिए ऐसा कहने से तुलसी मा के साथ ही भगवान लक्ष्वी नारायन के भी असीम कृपा प्राप्त होती है और धन का आभाप कभी नहीं रहता दोस्तों तुलसी के आसपास कभी भी इस पौधे को मत लगाना यह अशुब होने के सासा पूरे घर का बिनाश भी करता है और बह पौधा है नाकफनी का पौधा दोस्तों नाकफनी का पौधा नकारात्मक उजा का संचार करता है यह पौधा अशांती फैलाता है सासार बूत प्रेत और आत्मा को भी आकशित करता है यह बुरी शक्तियों का प्रतीक माना जाता है नाखवने का पौधा तुलसी के पास लगाने से मा लक्षमी के साथ मा तुलसी भी नाराज हो जाती है दोस्तों माना जाता है कि तुलसी के पौधे के पास केली का पौधा जरूर लगाना चाहें इसे सर्वशिष्ट और मंगलकारी माना जाता है इसे मा लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विश्णू की भी गृपा प्राप्त होती है और मा लक्ष्मी प्रसन्न होती है दोस्तों जिस घर में तुलसी के पास यह चीज नहीं रखी जाती उस घर से लक्ष्मी मा कोस्तों दूर रहती है तुलसी माता होती है क्रोधित आपको भी कारे करोगे कभी सफलता नहीं मिलेगी तुलसी के पौधे के पास शालिक राम जी को रखना बेहर जरूरी माना गया है शालिक राम भगवान विश्णो का निराकार रूप है यह काले रंग का पत्तर है जो नैपाल में बहने वाली गंड की नधी में पाया जाता है जिस घर में तुलसी के साथ शालिक राम को रखा जाता है उस घर में विश्णो जी के साथ साथ लक्ष्मी जी की भी कृपा बनी रहती है धन्दौलत की कमी बिल्कुल भी नहीं होती, खुशी उस घर में अपना बसेरा बना लेती है शास्तों में कहा गया है शालिक राम जी जहां होते हैं वहां सकारात्मक उजा का भंडार होता है उस घर में कोई भी व्यक्ति वीमा नहीं पड़ता, तरक्की आपके कदम चूमती है पुराणों में यहां तक कहा गया है कि जिस घर में शालिक राम होते हैं, वह घर स्वर्ख से भी श्रिष्ट होता है दोस्तों मालक्ष्मी को प्रसन कहिने के लिए तुलसीव के पौधे में लाल रंग का कलावा बान देना चाहिए ऐसा कहिने से घर में सुक सम्रत्थी बनी रहती है, मालक्ष्मी का घर में सदय बास होता है और जीवन के सारे कश्ट दूर हो जाते है शास्तों के अनुसार विशीश दिन जैसे की गुरुवार एकादशी अमावस्या पोणमा आदी शुप दिनों पर तुलसी के जड़ में एक चम्मच कच्चा दूर चड़ा देना चाहिए ऐसा करने से भगवान पिश्णू और मालक्ष्मी खूब प्रसन होते हैं भगवान पिश्णू मालक्ष्मी के आशरवास से घर में कभी भी अनिधन की कमी नहीं होती उमीद है दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंत आई होगी वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूसफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं कमेंट बॉक्स में जैमालक्ष्मी जैमातुलसी जरूर लिखें माँ आपर और आपके परिवार पर अपना आशरवात बनाए रखें थैंक्स फोर वचिंग राधी राधी राधी